एक रात गोलू और माबू खाना खा रहे थे, तभी गोलू को खाने में एक मरी हुई चिपकली मिलती है अरे दिदी ये क्या, मेरे खाने में तो मरी हुई चिपकली है, आपको तो खाना बनाना भी नहीं आता अगर इसे खाकर में मर जाता तो आप लोग दुसरा गोलू कहां से लाते ऐसा गटिया खाना आप दुबारा मुझे मत खिलाना ऐसे कहकर गोलू गुसे में ही रानी को थपड मारता है रानी को इस बात का बहुत बुरा लगता है वो गुसे में ही गुलू को तीन दिन तक भूका रखती है गुलू तीन दिन तक खाने के लिए तरसता रहा और भूके पेट यूँ ही उन लोगों को देखता रहा चोथे दिन रानी गुलू को खाना देती है अपसे लेकर आज तक गुलू चुपचा बिना कुछ कहे अपना खाना खाता था और अगर किसी दिन खाने में छिपकली आती थी तो वो पहले छिपकली खाता था बाग में खाना शाम के समय कुवे के पास रानी और गोलो किसी गंबिर विशय में चर्चा कर रहे थे दिदी, तीन दिन से हमने कुछ नहीं खाया है अगर आज राद भी हम खाली पेट सो जाते है तो मुझे लगता है हमारे आगे कर स्वर्ग में ही खुलेगी तभी कुवे में से एक मेंडग बाहर आता है बच्चो तुम्हारी बाती सुनकर बहुत ही दुख हुआ अगर तु मेरे पहली का सही से जवाब देते हो तो उपहार की तोर पर मैं तुम्हें कुछ देना चाती हूँ कौन सी पहली तो सुनो मेरे पहली हरा आता लाल पराठा मिल जूलकर सब सहलियों ने बाटा जवाब बिल्कुल ही आसाल है हाथ में लगाने वाले मेहदी तुम्हें सही जवाब दिया इसकी फलस्वर में तुम्हें ये जादूई थाली देती हूँ इस जादूई थाली को जमीन पर रखते ही उस थाली में से खाना प्रकट होता है रानी और गोलू उसी खानी को खा कर अपना पेड भरने लगे तो जाते जाते वीडियो को लाइक करे